Hello everyone, welcome to study zone. इस वीडियो में मैं आपको HARYANA के करंट अफेयर के क्वेश्चन बताऊंगा जो आपको आने वाले HARYANA के एग्जाम्स में हेल्प करेंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। देखिए, आपका पहला क्वेश्चन है कि एस वाई एल यानी सतलुज यमुना लिंक की खुदाई को लेकर किस बॉर्डर पर हंगामा हुआ? इसमें आपका आंसर होगा शंभू बॉर्डर। देखिए, शंभू बॉर्डर जो कि पंजाब और HARYANA के बीच में है। आपका क्वेश्चन आ सकता है कि शंभू बॉर्डर HARYANA के किस डिस्ट्रिक्ट से लगता है या पंजाब की किस डिस्ट्रिक्ट से लगता है। तो शंभू बॉर्डर जो है पंजाब की पटियाला डिस्ट्रिक्ट के राजपुरा और HARYANA के अंबाला डिस्ट्रिक्ट के बीच में है। देखिए, इसमें आपका एक क्वेश्चन और बन सकता है कि शंभू बॉर्डर किस नेशनल हाईवे पर पड़ता है, तो इसमें आपका आंसर होगा national highway one. National highway one जो कि दिल्ली को अमृतसर से जोड़ता है। देखिए, सतलुज यमुना जल विवाद है क्या? जब 1 नवंबर 1966 को HARYANA पंजाब से अलग हुआ तो दोनों राज्यों के बीच में नहरों के पानी को लेकर भी बंटवारा हुआ, जिसमें केंद्र सरकार की एक अधिसूचना के जरिए 7.2 M A F million एकड़ फीट में से 3.5 एम ए एफ पानी HARYANA को देने के लिए कहा। इसके लिए सतलुज यमुना नहर बनाने का फैसला हुआ। इसमें आपका एक क्वेश्चन और बन सकता है कि सतलुज यमुना नहर की कुल लंबाई कितनी है, तो इसमें आपका आंसर होगा सतलुज यमुना नहर की कुल लंबाई लगभग 212 किलोमीटर है, जिसमें HARYANA के हिस्से में 91 किलोमीटर आते हैं और पंजाब के हिस्से में 122 किलोमीटर आते हैं। देखिए, HARYANA ने तो अपने हिस्से की 91 किलोमीटर नहर का निर्माण कार्य पूरा कर लिया, लेकिन पंजाब ने अपने अपने हिस्से की 122 किलोमीटर नहर का निर्माण अभी तक नहीं किया। पंजाब HARYANA को पानी देने से इनकार करता आ रहा है, तो फिर इसके लिए HARYANA ने सुप्रीम कोर्ट में केस किया है, जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने HARYANA के हक में फैसला सुनाया है। आपके सेंटर के एग्जाम में एक क्वेश्चन और बन सकता है कि एस वाई एल यानी सतलुज यमुना लिंक के मुद्दे पर सुप्रीम कोर्ट ने किसके हक में फैसला सुनाया है, तो इसमें आपका आंसर होगा HARYANA.
आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, आईएसएसएफ वर्ल्ड कप शूटिंग में हरियाणा के किस खिलाड़ी ने रजत पदक जीता है? आपका आंसर होगा अंकुर मित्तल। देखिए, अंकुर मित्तल से संबंधित और भी क्वेश्चन बन सकते हैं कि अंकुर मित्तल का जन्म कब हुआ, अंकुर मित्तल का जन्म कहाँ हुआ। देखिए, अंकुर मित्तल का जन्म हरियाणा के सोनीपत जिले में 30 मार्च उन्नीस सौ बानवे को हुआ। आईएसएसएफ का मतलब है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, जिसका आयोजन इस वर्ष मेक्सिको में किया गया था। इसमें हरियाणा के अंकुर मित्तल ने सिल्वर मेडल प्राप्त किया है। 2016-17 में अंकुर मित्तल की परफॉर्मेंस को देखते हुए हरियाणा सरकार ने अंकुर मित्तल को भीम पुरस्कार से भी नवाजा है। देखिए, इसमें आपका एक क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि अंकुर मित्तल किस खेल से संबंधित है, तो आपका आंसर होगा शूटिंग या निशानेबाजी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा का पहला इंटरनेशनल लघु फिल्म महोत्सव कहाँ होगा? देखिए, हरियाणा का पहला इंटरनेशनल लघु फिल्म महोत्सव या इंटरनेशनल शॉर्ट फिल्म फेस्टिवल का आयोजन कुरुक्षेत्र में होगा और यह आयोजन 13 से 16 अप्रैल तक चलेगा। इसमें देश प्रदेशों के साथ हरियाणा की चार लघु फिल्में दिखाई जाएंगी। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटर यूनिवर्सिटी ग्रीको रोमन और फ्री स्टाइल में किसने ओवरऑल ट्रॉफी जीती? तो इसमें आपका आंसर होगा एमडीयू यानी महर्षि दयानंद यूनिवर्सिटी, जो कि रोहतक में है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, उदय योजना में अब तक कितने राज्य शामिल हो चुके हैं? आपका आंसर होगा तेईस। उदय, उदय की फुल फॉर्म होगी उज्जवल डिस्कॉम अश्योरेंस योजना। देखिए, आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन में भारत की तरफ से कौन प्रतिनिधित्व करेंगे? आपका आंसर होगा साइना नेहवाल। साइना नेहवाल का जन्म 17 मार्च 1990 को हरियाणा के हिसार जिले में हुआ। तो आपका क्वेश्चन आ सकता है कि साइना नेहवाल हरियाणा के किस जिले से संबंधित है, तो आपका आंसर होगा हिसार। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में हड़प्पा कालीन सभ्यता के कंकाल अवशेष कहाँ से मिले हैं? तो आपका आंसर होगा समचाना रोहतक।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा के किस जिले ने लिंगानुपात के लिए ऑनलाइन डैशबोर्ड बनाया है? तो आपका आंसर होगा पानीपत। देखिए, डैशबोर्ड की स्थापना लिंगानुपात के आंकड़ों की सटीक जानकारी और इसकी मॉनिटरिंग हेतु की गई है। वर्तमान में पानीपत जिले का लिंगानुपात नौ सौ इकसठ है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा प्रदेश का सबसे बड़ा राजीव गांधी खेल परिसर कहाँ स्थित है? तो इसमें आपका आंसर होगा रोहतक। देखिए, ये क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि हरियाणा प्रदेश का सबसे बड़ा खेल परिसर कौन सा है? तो इसमें आपका आंसर होगा राजीव गांधी खेल परिसर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, टी ट्वेंटी मैच में छह विकेट लेने वाले भारत के पहले गेंदबाज युजवेंद्र चहल कहाँ के रहने वाले हैं? देखिए, युजवेंद्र चहल हरियाणा के जींद जिले के रहने वाले हैं। आपका क्वेश्चन इस तरह भी आ सकता है कि टी ट्वेंटी मैच में छह विकेट लेने वाले भारत के पहले गेंदबाज कौन है? तो आपका आंसर होगा युजवेंद्र चहल। देखिए, पिछले एग्जाम्स में खिलाड़ियों की जन्मतिथि भी पूछी जा चुकी है, इसलिए आप खिलाड़ियों की जन्मतिथि व जन्म स्थान भी याद रखें। युजवेंद्र चहल की जन्मतिथि 23 जुलाई 1990 है। देखिए, क्रिकेट से संबंधित एक क्वेश्चन हरियाणा के हाई कोर्ट के एग्जाम में जो कि 26 मार्च 2017 को हुआ था, उसमें आया है कि वीरेंद्र सहवाग के बाद किस भारतीय क्रिकेटर ने टेस्ट क्रिकेट में ट्रिपल सेंचुरी लगाई है? तो इसमें आपका आंसर होगा करुण नैयर। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में राजस्व मंडलों की संख्या कितनी हो गई है? आपका आंसर होगा छः। आपका ये क्वेश्चन और आ सकता है कि हरियाणा में कौन कौन से नए राजस्व मंडल बनाए गए हैं? तो इसमें आपका आंसर होगा करनाल और फरीदाबाद। देखिए, हरियाणा में पहले चार राजस्व मंडल थे, वो कौन कौन से थे? आपका अंबाला, रोहतक, हिसार और गुरुग्राम। और करनाल और फरीदाबाद के जुड़ने के बाद इनकी संख्या छह हो गई है। देखिए, राजस्व मंडलों के लिए आप एक ट्रिक भी याद कर सकते हैं, और वो ट्रिक है फुल हरियाणा जीके। आप हरियाणा को एच ए आर भी लिख सकते हो शॉर्ट फॉर्म में। तो फुल में आपका एफ से हो गया फरीदाबाद, आपका हरियाणा में एच से हो गया हिसार, ए से हो गया अंबाला, आर से रोहतक, जी से गुरुग्राम और के से करनाल। अगर आपको ये याद करना है कि भाई लेटेस्ट कौन से है, तो जो पहला है और आखिरी है आपका फुल में, जैसे फुल से एफ से हो गया था फरीदाबाद और के से हो गया था करनाल, तो फरीदाबाद और करनाल जो है आपका अब जो नए राजस्व मंडल बनाए गए हैं ये वाले हैं। देखिए राजस्व मंडल से संबंधित आपका एक क्वेश्चन और बन सकता है कि कौन से मंडल में सबसे ज्यादा जिले आते हैं, तो इसमें आपका आंसर होगा रोहतक मंडल। रोहतक मंडल में पांच जिले आते हैं जो कि है रोहतक, झज्जर, सोनीपत, चरखी दादरी और भिवानी। आपका एक क्वेश्चन और हो सकता है कि भी जो नवनिर्मित जिला है चरखी दादरी, आपका हरियाणा में अब बाईस जिले हो चुके हैं, तो आपका सबसे लेटेस्ट जिला है चरखी दादरी। तो चरखी दादरी किस मंडल में आता है, तो आपका इसका भी आंसर होगा रोहतक मंडल में। बाकी अंबाला मंडल में चार जिले आते हैं, अंबाला, यमुनानगर, पंचकुला, कुरुक्षेत्र। हिसार जिले में भी, हिसार मंडल में भी आपके चार जिले आते हैं, हिसार, फतेहाबाद, सिरसा और जींद। गुरुग्राम मंडल में तीन जिले आते हैं, गुरुग्राम, रेवाड़ी, महेंद्रगढ़। करनाल मंडल में भी तीन जिले आते हैं, करनाल, पानीपत, कैथल। और फरीदाबाद मंडल में भी तीन जिले आते हैं, फरीदाबाद, पलवल और नूंह। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में पुलिस रेंज की संख्या कितनी हो गई है? आपका आंसर होगा पांच। और ये पुलिस रेंज कौन कौन सी है? अंबाला, रोहतक, हिसार, करनाल और साउथ रेंज। और साउथ रेंज का मुख्यालय आपका रेवाड़ी में है। देखिए आपको जिले के नाम देकर यह क्वेश्चन भी पूछे जा सकते हैं कि यह जिला किस पुलिस रेंज के अंतर्गत आता है, तो इसलिए आपको प्रत्येक पुलिस रेंज के जिलों के नाम भी पता होने चाहिए। आपके अंबाला पुलिस रेंज में अंबाला, यमुनानगर और कुरुक्षेत्र जिले आते हैं। करनाल पुलिस रेंज में करनाल, पानीपत और कैथल जिले। रोहतक पुलिस रेंज में रोहतक, झज्जर, सोनीपत, चरखी दादरी और भिवानी। हिसार पुलिस रेंज में हिसार, हांसी, फतेहाबाद, सिरसा और जींद। साउथ रेंज में रेवाड़ी, महेंद्रगढ़, पलवल और नूंह। आपके तीन पुलिस आयुक्तालय भी हैं जो हैं पंचकुला, गुरुग्राम और फरीदाबाद। देखिए ये क्वेश्चन भी आ सकता है कि किस पुलिस रेंज के अंतर्गत सबसे ज्यादा जिले आते हैं, तो आपका आंसर होगा रोहतक पुलिस रेंज। देखिए रोहतक राजस्व मंडल के अंतर्गत भी सबसे ज्यादा जिले आते हैं।
देखिए, एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि इनमें से कौन सा पुलिस जिला है, तो आपका ठीक ऑप्शन होगा हांसी। देखिए, हांसी जिला नहीं है, ये स्पेशल पुलिस जिला बनाया गया है। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कितनी नई तहसीलें बनाई गई है? तो इसमें आपका आंसर होगा दस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हरियाणा में कितनी नई उप तहसीलें बनाई गई हैं? तो आपका आंसर होगा ग्यारह। देखिए, तहसील तो दस बनाई गई है और उप तहसील ग्यारह। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने हरियाणा के कितने जिलों में पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र खोलने की अनुमति प्रदान की है? तो इसमें आपका आंसर होगा तीन जिले, और ये तीन जिले हैं हिसार, करनाल और फरीदाबाद। देखिए, आपका क्वेश्चन इस प्रकार से भी आ सकता है कि निम्न में से किस जिले में पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र नहीं खुला है? तो इसमें हिसार, करनाल और फरीदाबाद ऑप्शन को छोड़कर जो फोर्थ ऑप्शन होगा वो आपका आंसर होगा। और अगर ये क्वेश्चन पूछा जाए कि पूरे देश में केंद्र सरकार ने प्रथम चरण में कितने पोस्ट ऑफिस पासपोर्ट सेवा केंद्र खोलने की अनुमति प्रदान की है, तो आपका आंसर होगा 56। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्र सरकार ने स्वच्छ भारत मिशन में महिलाओं की भूमिका हेतु राष्ट्रव्यापी स्वच्छ शक्ति सप्ताह का शुभारंभ कहाँ किया गया, कहाँ किया है? तो इसमें आपका आंसर होगा गुरुग्राम। आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हरियाणा के कितने खिलाड़ियों को भीम अवार्ड से सम्मानित किया गया है? आपका आंसर है बयालीस खिलाड़ियों को। भीम अवार्ड के अंतर्गत प्रत्येक खिलाड़ी को पाँच पाँच लाख रुपए पुरस्कार राशि के रूप में प्रदान की गई है तथा आजीवन हरियाणा रोडवेज में फ्री यात्रा करने की सुविधा दी गई है। Thank you guys for watching our video. Please subscribe to our channel Study Zone for updates about Haryana current affairs and Haryana static GK. Thank you.